3, 2, 1, we have ignition नमस्कार दोस्टों, New Study 24 में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आज ये मेजरमेंट का चेप्टर समाप्ट होने वाला है और एक तरह से हम देखे तो इस मेजरमेंट के चप्टर में बहुत-इम्पोर्टेंट टॉपिक थे जहांसे एक्जाम में कोश्टन आते ही है तो इसलिए आप ये मान के चलिए मेजरमेंट चप्टर पूरा होने से आपको एक से चार कोश्टन वेडिफिनिट कोई भी एक्जाम चाहे BPSC हो चाहे बिहार SI हो आपको एक कोश्टन से लेकर चार कोश्टन तक देखने को मिल सकता है तो अब इसके मेजरमेंट के अंतरगत मेरा लाश्ट एपिसोड होने वाला है इसके बाद हम अगला अपिसोड कोई दूसरे टॉपिक पर लेके आएंगे फिलहाल हम इस टॉपिक को देख रहे हैं और लाश्ट जो है मेजरमेंट यह भी अपने आप में यह जो टॉपिक है मेजरमेंट का यह अपने आप में बहुत ही महत पूर्ण है क्योंकि यह जो टॉपिक है यह उपकरन से संबंधित है मेजरिंग में जो उपकरण से संबंधित है उससे टोटल मैं उपकरण से संबंधित नहीं बोल रहा हूं यहां पर सिर्फ मेजरमेंट में जो है उपकरण उससे समंधित जो है कोश्चन जो बनते हैं वो लगभग लगभग एक्जाम में आते हैं और मुझे अनुमान है कि यह जो है टॉपिक जरूर आएंगे तो देखते हैं इसे कि एट्मोस्फेरिक प्रेशर मेजरिंग एट्मोस्फेरिक प्रेशर वाई मंडल ये दाब को मापने के लिए हम किसका अपयोग करते हैं बैरोमीटर का अपयोग हम करते हैं मेजरिंग देन्सिटी ओफ लिक्विड तरल की घनत्व को मापने के लिए हम किसका अपयोग करते हैं हैड्रो मीटर का अपयोग करते हैं हिमुडेटी डेंसिटी ऑफ एट्मोस्फेर वाई मंडल की आधरता की जो घनत वह उसे मापने के लिए हम किसका उप्योग करते हैं हैड्रोमीटर हैग्रोमीटर बहुत ही इंपोर्टेंट कोश्चन है अब अगला है गाइस का दाव और घनत को मापने के लिए हम किसका उप्योग करते हैं मैनोमीटर का उप्योग करते हैं कि भूंचमा है विदूदधरे की जो प्रवलता है उसे मापने के लिए हम किसका अपयोग करते हैं गैलवेनों मीटर का अपयोग करते हैं छठा है विभवांतर जो है विभवांतर विभवांतर को मापने के लिए हम किसका अपयोग करते हैं किस उपकरन का तो बोल्ट मीटर का विधुद्धारा को मापने के लिए हम एमीटर का उप्योग करते हैं वायू और हवा की गत्ति को मापने के लिए हम एनीमो मीटर का यूज करते हैं इसके बाद है कोई समुद्र में दूबी हुई वस्तू का पता लगाने के लिए किसका उप्योग करते हैं कि तो सुनार का उपयोग करते हैं कि अगर समुद्र की गहराई मापना हो तो किसका उपयोग हम करेंगे अगर हमें समुद्र की गहराई मापना हो तो हम फेड़ो मीटर का उपयोग करेंगे है अगर हमें उचाई मापना हो किसका अपयोग करते हैं यह मापनी है तो किस उपक्रण को किस ॹाइज करेंगे किसका हुझ करेंगे तो अल्टि मैटर Speed यानि चाल चाल को मापने के लिए हम किसका यूज करते हैं Speedometer Purity of Gold श्वर्ण की जो सुदता है उसे मापने के लिए हम किसका यूज करते हैं Cartiometer कोई भी वायूयान है या motor है चाहे नाव है उसकी जो चाल है उसकी जो रप्तार है उससे मापने के लिए हम किसका यूज करते हैं Technometer का यूज करते हैं कोई भी सूर्ज की कीरन है सूर्ज की कीरन की जो तीवर्था होती है उसे मापने के लिए किसका उप्योग करते हैं एक टीन मीटर की यूज करते हैं कोई पेर है या पोड़ा है उसमें वीरधी होती है तो उस में आपने के लिए हम किसका लिए ऊक्षयाइनोमीटर को हो गई है तो किस मासा करते मांपने के लिए और अगर भुकंप करों कर्याई तो तो म किस इंस्ट्रूमेंट के लिए सिस्मोग्राफ नेक्स डेखते हैं मेजरिंग टंपरेचर तापमान को मापने के लिए मैं किसका यूज करते हैं थर्मामीटर का नेक्स मेजरिंग डेन्सिटी ओफ मिल्क एंड प्यूरिटी दूद का घनत और उसकी सुदता को मापने के लिए हम किसका यूज करते हैं लेक्टोमीटर का यूज करते हैं नेक्स्ट मेजरिंग स्पीड ऑप रोटेशन घूंगती हुई गती यानि घूर्णन गती को मापने के लिए हम किसका यूज करते हैं टेक्नोमीटर का यूज करते हैं नेच्ट है heart rate measuring and listening ने घिर्दय की जो गति है उसको मापने एवं सुनने के लिए हम किसका यूज करते हैं एस्टेटेसकोप को मेजरेंग बलड प्रेुषर रक्त की चाप या रक्त की दाव को मापने के लिए किसका यूज करते हैं तो हम यूज करते है स्फेग्नो मींटर को नेक्स्ट है major the distance traveled by the wheel of the vehicle वहानों के पहियों के द्वारा ताइक की गई दूरी को मापने के लिए हम किसका यूज करते हैं हम यूज करते हैं ओडोमीटर का यूज करते हैं किसका यूज करते हैं ओडोमीटर का यूज करते हैं नेक्स्ट है majoring frequency of electromagnetic wave यानी विधुर चूंब कि तरंग की आविर्ती होती है उसले मापने के लिए हम किसका यूज करते हैं फ़ोनमीटर का यूज करते हैं है नेश्ट सब्सक्राइब यानि सब्सक्राइब आ निए महापने के लिए मम किसका यूज करते हैं रेंगेज करते वह से यहाँ यानि वर्साय और यहां फे रिए खुझ ल नेक्सट मेजरी अर्थ्विक इंतन्सीति है वह ब्रहती है तो भुकम के आने के बाद उसमें जो है भुकम की तीव्रता मापने के लिए हम किसका यूज करते हैं रियक्टर स्केल का यूज करते हैं यह बहुत इंपोर्टेंट कोश्चन है बन सकते हैं यहां से नेक्स्ट है तू मेजर अब शॉलिट डिस्टेंस और किस्टियर बॉर्डवी यानि कोई भी आकासिये पिंड है उसका जो कि दूरी होगा उसे हम आपने के लिए कोनिये दूरी जो होगा उसे मापने के लिए किसका यूज करते हैं सेक्स्टेंट का यूज करते हैं किसी भी आकासिये पींड का जो कोनिये दूरी होता है उसे हम आपने के लिए किसका यूज करते हैं तो सेक्स्टेंट का यूज करते ह नेक्स्ट है play plant growth प्लांट यानि पौधे की जो वीर्दHI होती है उसे मापने के लिए हम किसका दे ने करते हैं क्रेस को ग्राफ इससे पहले अभी हम देखे थे कि पौधे को पफिकी वीर्दों का आउसत मापने के लिए मतलब वीर्दी दर्म मापने के लिए हम उसका यूज किये वे थे next है measuring sound in water पानी में धोनी को मापने के लिए हम किसका यूज करते हैं hydrophone का यूज करते हैं next देखते है measuring speed of moving object measuring speed of moving object कोई घूम्टी हुई जो वस्तु है उसकी जो है गती मापने के लिए हम किसका यूज करते हैं next day next measuring a certain amount of izing कोई भी धव है उसका जो मात्रा है निश्चित मात्रा होता है उसे मापने के लिए हम किसका यूज करते हैं pepti यूज करते हैं next देखते है measuring temperature of distance किसी भी दूर की जो दूरी होती है उसके ताप को मापने के लिए हम किसका यूज करते हैं पीको मीटर दूर की वस्तु का तेमप्रेचर मापने के लिए हम यूज करते हैं पीको मीटर का next is measuring the velocity of a moving object कोई भी घूमती हुई जो वस्तु होती है उसकी जो गती होती है उसकी गती को मापने के लिए हम किसका यूज करते हैं एस्टेर एस्टेर वह स्कोप को किसका यूज करते हैं एस्टेर वह स्कोप को next is measuring मेजरिंग सब स्टाइल डिस्प्लेश्मेंट सरफेस इरेगुलेर्टी यानि सुक्ष में विश्ठापन एबं पिरिष्ट की और यह मीता को मापने के लिए हम किसका यूज करते हैं परसुनालाइजेशन का यूज करते हैं तो आज फिजिक्स का मेजरिमेंट चप्टर कम्पलीट हो गया अगर आप अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए कॉमेंट करिए और जैदा से जैदा लोगों को सीर कीजिए